हेलो गाइज, कैसे हैं आप? तो आज के इस वीडियो में स्टूडेंट हम लोग biology, केमिस्ट्री और फिजिक्स तो तीनों टॉपिक के एक ही वीडियो में हम लोग कर रहे हैं, model test paper कर रहे हैं, जो कि पूरे biology से क्वेश्चन आएगा, पूरे केमिस्ट्री से और पूरे फिजिक्स से क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, चैनल को तेज़ी से ग्रो करें, तो आप लोग को अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग देखने को मिलेगी चैनल पे। और आप लोग जितने भी स्टूडेंट नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी course के लिए cpnet का फॉर्म अप्लाई किए हैं 2020, जो अभी 7 जनवरी को एग्जाम है, इसी मंथ में 7 जनवरी, अभी 5 डे आपके पास हैं। तो जो भी स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए हैं मेरे चैनल पे physics, chemistry, biology की काफ़ी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराए गए हैं और अभी तेज़ी से model test paper discuss किया जा रहा है। कौन सा पेपर डिस्कस किया जा रहा है? Model test paper. तो model test paper में केमिस्ट्री, फिजिक्स और biology के तीनों टॉपिक के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो स्टूडेंट इसमें यह भी है कि इसमें जब आप पेपर देने जाएंगे तो COMPUTER BASED TEST होने वाला, एक वीडियो बनने वाली है कि कैसे आप लोग COMPUTER BASED TEST देंगे, क्योंकि आप लोग को ये भी हेजिटेशन होगा कि पहले तो पेन पेपर कॉपी से होता था तो फिर अच्छा रहता था, अब की बार कंप्यूटर से हो रहा तो थोड़ा डर लगता है। तो चलिए इस पर एक वीडियो बनेगी डिटेल में, वही फॉलो आप लोग करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसमें physics, chemistry, biology के 100 क्वेश्चन आएंगे, thirty three, thirty three chemistry में, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री, तैंतीस क्वेश्चन biology में, और अरे biology में 34 क्वेश्चन और 33 क्वेश्चन आएगा केमिस्ट्री में, 33 क्वेश्चन आएगा उसमें फिजिक्स में। Total 100 क्वेश्चन without minus marking. और जो पेपर होने वाला हो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज दोनों में रहेगा। अब ये क्वेश्चन बार बार कमेंट में पूछते हैं कि पेपर हिंदी में आएगा कि इंग्लिश में। अरे वीडियो तो देखोगे, उसमें हर वीडियो में मैं बोलता हूँ, ये वीडियो नहीं देखते बस ऐसे ही। चलिए क्वेश्चन नंबर शुरू करते हैं। जो हमारे जो हमारे ए, मतलब चैनल पे कंटिन्यू देख रहे हैं उन सभी स्टूडेंट के लिए ये सभी वीडियो वेरी हेल्पफुल है और आप लोग प्लीज़ कमेंट लाइक शेयर करते रहें। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 को देखते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है बैक्टीरियो, बैक्टीरियोफेज मार देता है। तो बैक्टीरियोफेज किसको किल करता है, किसको मारता है? तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि बैक्टीरियोफेज क्या होता है। तो इसका बैक्टीरियोफेज हम लोग अभी अगर लगाते हैं तो वायरस लगा देते हैं, तो वायरस को नहीं मारता ये। ये बैक्टीरियोफेज क्या होता है? बैक्टीरियोफेज खुद एक वायरस होता है, ये वायरस होता है। बैक्टीरियोफेज क्या होता है? वायरस होता है। और ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि बैक्टीरियोफेज कैसा होता है, तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है। डबल स्टैंडर्ड क्या होता है? डीएनए होता है। डबल स्टैंडर्ड डीएनए कौन होता है? तो एक वीडियो इस पे बनने वाली है, कौन सिंगल स्टैंडर्ड होता है, कौन डबल स्टैंडर्ड। जैसे एचआईवी हो गया, पोलियो वायरस हो गया, इस सब के बीच एक क्वेश्चन बनेगी, कौन डबल स्टैंडर्ड कौन सिंगल स्टैंडर्ड, ये सब बन जाएगी। तो ये बैक्टीरियोफेज क्या होता है? ये वायरस होता है। और ये किसको मारता है? तो ये वायरस को। तो कौन सा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 11 का देख लीजिए, ये वायरस होता है और किसको मारता है? बैक्टीरिया को। ये बैक्टीरियोफेज क्या होता है? वायरस मारता है बैक्टीरिया को। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बैक्टीरिया, बैक्टीरिया को किल कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, बीओडी का पूर्ण रूप क्या है? अब ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी कर दिया और घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिया गया है, क्योंकि बीओडी जो होता है बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड नहीं होता, बायोलॉजिकल के केमिकल डिमांड होता है। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर आप लोग ट्वेल्व देख लीजिए ना, कह रहा है बीओडी, बीओडी का पूर्ण रूप है, फुल फॉर्म ऑफ बीओडी। तो बीओडी का फुल फॉर्म यहाँ आप लोग लिख लीजिए, बीओ बीओडी का फुल फॉर्म होता है biochemical oxygen demand, B I O C H E M I C A L, biochemical O X Y G E N oxygen, oxygen G E N oxygen D E M A N D, biological oxygen demand होता है। अब आप इस ऑप्शन में देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिफिसिट लिखा है, मतलब कमी होना, ये तो गलत हो जाएगा। सेकंड में लिखा है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, अब यहाँ बायोकेमिकल होना चाहिए, यहाँ लिखा है बायोलॉजिकल, बट इस क्वेश्चन में थोड़ा देख लीजिए बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डेरिवेटिव लिखा है, ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ सी, यहाँ सी ऑप्शन में लिखा है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिफिसिट, डिफिसिट नहीं, इसीलिए तो ये भी गलत हो जाएगा, नहीं तो ये ऑप्शन सी सही होता, बट यहाँ पे हम लोग इस ऑप्शन को देखते हुए, ऑप्शन को देखते हुए कि ऑप्शन कैसा दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी सही कर देंगे। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड यहाँ दिया गया, वैसे बायोलॉजिकल नहीं होता है, बायोकेमिकल होता है। तो हम लोग देखेंगे ऑप्शन में बीओडी का अगर फुल फॉर्म आता है एग्जाम में तो हम लोग ढूंढेंगे क्या, हम लोग ढूंढेंगे बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड ढूंढेंगे ऑप्शन में कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड किस ऑप्शन में दिया गया है, biochemical O X Y G E N oxygen demand ढूंढना है ऑप्शन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है जैव समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं। तो ये क्वेश्चन थोड़ा अब इसमें भी थोड़ा ट्रिक लगा दिया और क्वेश्चन को थोड़ा क्या कर दिया, आ, मतलब लेवल में पूछ लिया। क्वेश्चन लेवल में पूछने का मतलब ये है कि इसमें primary consumers in a biotic community. तो आप लोग क्वेश्चन थर्टीन नंबर को ये भी इम्पोर्टेंट है, इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। जो ये इकोसिस्टम होता है उसमें जो ट्रॉफिक लेवल होते हैं अलग अलग ट्रॉफिक लेवल होते हैं, जैसे प्राइमरी प्रोड्यूसर होता है, एक प्राइमरी कंज्यूमर होता है, एक सेकेंडरी कंज्यूमर होता है, एक टर्सरी कंज्यूमर। तो यहाँ पे प्राइमरी कंज्यूमर पे पूछ रहा है, कह रहा है प्राइमरी कंज्यूमर कार्निवोरस होते हैं या स्कैवेंजर होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं, शाकाहारी या फिर सर्वाहारी ओमनीवोरस होते हैं। तो प्राइमरी कंज्यूमर जो होते हैं सेकंड ट्रॉफिक लेवल पे होता है या हर्बीवोरस होते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन। ये देख लीजिए शाकाहारी होते हैं, हर्बीवोर्स होते हैं। आप ये भी नोट डाउन कर सकते हैं कि प्राइमरी कंज्यूमर क्या हो, कौन कौन आते हैं इसमें। इसमें जू प्लैंकटन आता है, जैसे लिख लीजिए जू P L A N K T O N zooplankton आता है, काऊ आएगी, गाय आएगा, रैबिट आएगा, ये सब इस पे आते हैं, इंसेक्ट भी आएगा। तो ये क्वेश्चन आप लोग सी ऑप्शन करेक्ट करिए। आप लोग ये भी लिख लीजिए कि सेकेंडरी कंज्यूमर जो होते हैं, ये देख लीजिए सेकेंडरी कंज्यूमर, ये भी आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। सेकेंडरी कंज्यूमर जो होते हैं ये क्या होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर यहाँ पे दिया गया है, यहाँ सेकेंडरी कंज्यूमर क्या होते हैं, ये कार्निवोरस होते हैं। कार्निवोरस मीन्स क्या होगा, ये मांसाहारी होते हैं। तो आप लोग लिख सकते हैं कार्निवोरस होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग डिस्कस करेंगे 14, इलीसा परीक्षण में प्रयुक्त अभिकर्मक क्या है। तो which of the following is used in ELISA test. तो एलाइजा टेस्ट, इलीसा कहिए एलाइजा कहिए, एलाइजा टेस्ट ये किस में यूज किया जाता है, तो ये एलाइजा टेस्ट जो होती है ये किसके, ये डायग्नोस्टिक होता है, किसके डायग्नोस्टिक लिए किया जाता है, टेस्ट किया जाता है एड्स के लिए। अगर एड्स डायग्नोस्टिक टेस्ट ये होता है, इसको एलिसा टेस्ट को क्या कहते हैं, AIDS, A I D S, A I D S, AIDS के डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है। कौन सा क्या नाम होता है, इलीसा नाम होता है। कभी कभी तो इसका डायरेक्ट नेम ही पूछ लिया जाता है कि इलीसा का क्या नाम है, तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। ए ई एन एंजाइम लिख लीजिए, enzyme L I N K E D enzyme linked immuno लिख सकते हैं, I double M U N O immuno लिख सकते हैं, sorbent S O R B E N T sorbent लिख सकते हैं। फिर उसके बाद आप लिखेंगे S A, A double S A A Y S A, immuno sorbent S A इसका नाम होता है। तो इसमें यूज करते हैं पराक्सीडेज, ये option number last option correct हो जाएगा। और ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि इलीसा को, इलीसा को कंफर्म करने के लिए कि एकदम सही है कि नहीं, कौन सा टेस्ट करते हैं, तो इलीसा को कंफर्म कर लें करने के लिए एक वेस्टर्न टेस्ट होता है, B E S T E R N western blotting test किया जाता है, B L double O T double T I N G western blotting test किया जाता है इलीसा को कंफर्म करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं, कह रहा है डिकम्पोजर्स आर, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि अपघटक कौन होते हैं, डिकम्पोजर्स कौन होते हैं, तो एनिमेलिया मोनेरा होते हैं, या फिर प्रोटिस्टा और एनिमेलिया, या कवक पादप होते हैं, जीवाणु और फन ये कवक होते हैं। तो आप लोग ऐसे याद कर लीजिए, fungi F U N G I fungi and bacteria जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये जो होते हैं ये होते हैं डिकम्पोजर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा आप करेक्ट करेंगे इस क्वेश्चन का, डी ऑप्शन नंबर करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं, ओजोन छिद्र किसके द्वारा होता है। तो जो ओजोन होता है, ओजोन जो परत होती है हम लोग के लिए यूवी रेज जो आती है तो वो हम लोग यूवी रेज को वो रोक देती है। हम लोग ये धरती पे यूवी रेज को सबसे कम पड़ने देती है। अगर यूवी रेज डायरेक्ट पड़ेगी हम लोग के शरीर पे तो स्किन कैंसर हो जाएगा, इसलिए ओजोन का होना महत्वपूर्ण होता है। तो ओजोन छिद्र कौन, क्या ओजोन छिद्र को कौन नष्ट कर रहा है, वो कौन सी है, एसिटिलीन है, एथिलीन है या क्लोरोफ्लोरोकार्बन? तो सी एफ सी जो होता है यही तो नष्ट कर रहा है। जो, जो हम लोग क्या यूज करते हैं, जैसे गाड़ी में देख, गाड़ी में एसी लगी है तो वो यही एसी जो होती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकालती है, छोड़ती है गैस के रूप में, और वो इन्वायरमेंट में ये फिर जाता है, फिर ये ओजोन ओजोन लेयर को नष्ट करती है। तो सी ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन आप ऑप्शन नंबर सी करेक्ट करेंगे। यही ओजोन छिद्र को किसके द्वारा होता है, तो इसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर जर्म कोशिकाएं अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप किसका निर्माण करती हैं? तो ये क्वेश्चन तो पूछा गया था एक बार, और ये क्वेश्चन फिर एक बार पूछ लिया गया है, और पूछे जाने के चलिए देखते हैं। क्वेश्चन आप लोग करते रहिए, आया या ना आए, और मैक्सिमम क्वेश्चन ये होगा कि आएंगे ही, तो आप लोग को कुछ छोड़ के नहीं जाना, सभी पढ़ के ही जाना है। चलिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, नर germ male germ cells undergo meiotic division finally leading to formation. ये देख लीजिए, ये भी देख सकते हैं आप, मियोटिक डिवीजन अर्धसूत्री विभाजन की बात कर दिया, और ये कह रहा है male male germ cell, male germ cell क्या होती है, टू एन होती है। यहाँ से क्या बनेगा, यहाँ से फर्स्ट माइटोसिस होता है, स्पर्मेटोगोनिया बनता है, फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनती है, फिर उसके बाद यहाँ से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, फिर स्पर्मेटिड, स्पर्मेटिड बनता है, फिर लास्ट में क्या बनता है, लास्ट में आपका स्पर्मेटोजोआ बनता है, S P E R M A T O Z O Z Z A Z O A बनता है, तो जोवा बनता है। इसी को तो कहते हैं स्पर्म कहते हैं, इसी को स्पर्म कहते हैं। तो ये लास्ट में मियोटिक डिवीजन करने के बाद मेल जर्म सेल डिप्लॉयड होता है, और स्पर्म क्या होता है, हेप्लॉयड होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही करेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, एटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है गर्भाशय एक पतली ग्रीवा द्वारा खुलता है। तो ये जो uterus opens through narrow cervix, जब यूट्रस ऐसे खुलता है जाके तो ये बर्थ टाइम में आप लोग एकदम एग्जैक्ट देख खुलेगा देख सकते हैं। तो इसमें देख लीजिए गर्भाशय एक, ये क्वेश्चन आप लोग इंपॉर्टेंट है देख सकते हैं। गर्भाशय एक पतली ग्रीवा द्वारा खुलता है, योनि में, जन्मनाल में या अंडाशय में या कहीं नहीं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ए ऑप्शन वेजाइना के थ्रू ये खुलता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, पीत पिंड कार्पस ल्यूटियम किस हार्मोन को स्रावित करता है? अब कार्पस ल्यूटियम कहाँ पे बनता है, ये ओवरी में बनता है कार्पस ल्यूटियम। और ये क्वेश्चन तो बार बार घुमा फिरा के पूछा जाता है कि कार्पस डेवलपिंग कार्पस ल्यूटियम से क्या निकलता है, तो प्रोजेस्ट्रॉन निकलता है। ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अब प्रोस्ट्रॉन प्रोजेस्ट्रॉन की हम लोग बोथ लगा देते हैं ऑप्शन में, तो सी ऑप्शन लगा देते हैं, नाइनटीन का सी लगाते हैं तो तुरंत ये क्वेश्चन गलत हो जाता है। और ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गलत होने के चांस रहते हैं, क्योंकि एस्ट्रोजन भी दिया है, प्रोजेस्ट्रॉन दिया गया है, और डेवलपिंग कार्पस ल्यूटियम जो होता है ये ओनली प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट करता है और प्रोजेस्ट्रॉन ही हेल्प करता है। ये यूट्रस में जो यूट्रस में जो लेयर नहीं होती है, इंडोमेट्रियम इंडोमेट्रियम मेंटेन करता है, उस लेयर को बनाता है, मोटाई उसका थिकनेस बनाता है। तो ऑप्शन नंबर आप प्रो, प्रोजेस्ट्रॉन सही करेंगे, कभी ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए कि कार्पस ल्यूटियम कौन सा हार्मोन सिक्रेट करता है, तो ये प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर स्टूडेंट एक कॉन्सेप्ट और देख सकते हैं आप, जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन होता है ना, एल एच जो लगा देते हैं, तो वो यही एल एच हार्मोन उसी पे काम करता है। तो ये फॉलिकल जो होती है वो रेप्चर होती है कार्पस ल्यूटियम वाली, फिर वहाँ से प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज हो रहा था होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देख लीजिए स्टूडेंट, ये भी बार बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया है और पूछे जाने के चांस हैं, क्योंकि थोड़ा हाँ ये रहता है कि ये समाज से जुड़ा हुआ होता है। तो ट्वेंटी नंबर, गर्भावस्था पूर्ण होने से पहले जानबूझकर या स्वैच्छिक रूप से गर्भ के समापन को कहते हैं। तो कह रहा ये कह रहा है क्वेश्चन इंटेंशनल इंटेंशनल या voluntary termination of pregnancy before full term is called. कह रहा है कि मान लीजिए गर्भाशा गर्भावस्था जो होती है वो पूर्ण नहीं हुआ, अभी कंप्लीट नहीं हुआ कि आप एबॉर्शन करा लिए, तो यही क्वेश्चन कह रहा है कि टर्मिनेशन प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करा लिए बिफोर फुल टर्म, तो उसको उस टर्म को क्या कहते हैं, तो उस टर्म को कहते हैं, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, चिकित्सीय गर्भावस्था संगर्भता समापन, तो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं। इसमें क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी को जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी ये लीगलाइज कर दी थी, कानूनी अपराध हो गया था, कब की थी यही सन पूछा जाता था कि 1971 में ये लीगलाइज कर दिया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, 1971 आप याद करिए, याद करके रखिएगा। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि एमटी मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी मतलब कब किस मंथ तक सेफ है। मान लीजिए कोई भी वोमेन है वो प्रेग्नेंट हो गई, तो वो प्रेग्नेंट जिस दिन से हुई है उस मतलब प्रेग्नेंट होने पे किस मंथ तक ये सेफ रहे, तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर, फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक ये मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी जो होती है अब एबॉर्शन कराना सेफ रहता है। तो फर्स्ट एक, एक ट्राइमेस्टर होता है, कितना एक ट्राइमेस्टर में कितने महीने होते हैं ये देख लीजिए, एक ट्राइमेस्टर जो होता है ये होता है तीन मंथ तक, तो थ्री मंथ तक सेफ होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, या तुम्हें ट्राइमेस्टर देगा या फिर देगा या ट्राइमेस्टर देगा या फिर देगा थ्री मंथ, एक, एक ट्राइमेस्टर, टी आर आई, इसकी स्पेलिंग आप लोग देख सकते हैं, T R I M E S T E R, trimester, first trimester तीन मंथ में सेफ होता है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, शरीर से बाहर लगभग शरीर के भीतर जैसी स्थितियों में निषेचन की क्रिया को क्या कहते हैं? तो ये क्वेश्चन कह रहा है fertilization outside the body in almost similar condition as that in the body is called. अगर जैसे मान लीजिए फर्टिलाइजेशन होता है यूट्रस में जाके वहाँ फैलोपियन ट्यूब एक होती है, एम्पुलरी अस्थमिक जंक्शन पे फर्टिलाइजेशन होता है, ये यूट्रस का ही पार्ट होता है। तो ऐसे मान लीजिए कोई बाहर अगर लाइव में आप कर रहे हैं तो उसी को क्या कहते हैं, नेचुरल फर्टिलाइजेशन या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या बोथ ए एंड बी या फर्टिलाइजेशन नॉट पॉसिबल, तो उसी को तो कहते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। ये देख लीजिए B I T R O, एक होता है इन वीवो होता है, I N B E B O, तो ये तो अंदर होता है, इन विट्रो वीवो हो जाता है। तो इसीलिए इक्कीस का ऑप्शन नंबर कौन सा, बी ऑप्शन हम लोग करेक्ट करेंगे, पात्रे निषेचन या जिसे निषेचन, तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट हम लोग इसी वीडियो में कर लेते हैं, चलिए इसी वीडियो में क्वेश्चन कर लेते हैं थोड़ा और। इनमें से कौन कह रहा है in which the copper copper releasing IUDs कौन सा है, तो कॉपर रिलीजिंग आईयूडीएस कौन सा होता है, कॉपर टी और कॉपर सेवन होता है, वही कॉपर रिलीजिंग आईयूडीएस होता है। तो 22 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट करेंगे, ये देख लीजिए, कॉपर टी जो होता है ये कॉपर रिलीज करता है। और ये भी आप लोग देख लेंगे कि एल एन जी ट्वेंटी क्या है, प्रोजेस्टासर्ट क्या है, लिप्स लूप क्या है, तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा एन सी ई आर टी में। और तो आप लोग ये क्वेश्चन यहाँ से आने के हंड्रेड परसेंट चांस हैं। तो चलिए हम बता भी देते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन अगर बनते हैं तो आप लोग को क्वेश्चन गलत नहीं करने हैं, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन गलत कर देंगे तो फिर ये बार बार क्वेश्चन एक पूछा जाता है कि नॉन मेडिकेटेड इंट्रायूट्राइन डिवाइस कौन होता है। तो नॉन मेडिकेटेड अगर पूछ लिया तो आप लोग लिप्स लूप लगाएंगे। ये देख लीजिए, ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि non medicated, N O N non M E D I, non medicated कौन सा है इसमें, तो नॉन मेडिकेटेड लिप्स लूप होता है। और इसमें आप प्रोजेस्टास्टर और एल एन जी, ये देख लीजिए, ये प्रोजेस्टासर्ट जो होता है एल एन जी ट्वेंटी, ये हार्मोन रिलीज करता है। बट इस क्वेश्चन में तो वो पूछ रहा है कौन सा कॉपर रिलीजिंग हार्मोन है, तो ऑप्शन नंबर इसमें सी सही है। अगर हार्मोन पूछता है तो ये दोनों लगाएंगे, और नॉन मेडिकेटेड इंट्रायूट्राइन डिवाइस पूछता है तो लिप्स लूप लगाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाथी पांव रोग को क्या कहते हैं, एलिफेंटियासिस को क्या कहा जाता है, मलेरिया, कालाजार, फाइलेरिया या एस्केरियासिस। तो ये क्वेश्चन तो डायरेक्ट आप लोग सी फाइलेरिया एक क्यूलेक्स मच्छर से होता है, फाइलेरिया तो इसका वेक्टर क्यूलेक्स मच्छर होता है, तो option number C direct tick करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 कह रहा है धूम्रपान से होता है, धूम स्मोकिंग क्या काज करता है, डिजीज ऑफ लंग्स, ब्रोंकाइटिस या फिर अस्थमा। तो ये देख लीजिए ब्रोंकाइटिस फेफड़ों की बीमारी या अस्थमा क्या काज करेगा। तो अगर आप स्मोक करते हैं, कैप्टन सिगरेट बीड़ी ये पीते हैं तो आपको कौन सी बीमारी होने के चांस हैं, ये सभी फेफड़े की बीमारी हो जाएगी, अस्थमा, इनमें से सभी। तो अस्थमा ही ये रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर ही होता है अस्थमा। अस्थमा अगर जिस पेशेंट को हो जाता है, ऑक्सीजन लेने में, सांस लेने में, इंस्पायरेशन करने में दिक्कत होती है, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन। और ब्रोंकाइटिस क्या होती है, ये जो ये जो ब्रंकियोल्स होती हैं ये सक्रिय हो जाती हैं, मतलब सिकुड़ जाती हैं, और फेफड़ों की बीमारी, लंग्स की बीमारी होती हैं, उसमें सरफेस टेंशन वेंशन कम हो जाता है, एल्वियोलाई होती हैं वही रद्द हो जाती हैं, मतलब इन्फेक्ट हो जाती हैं, बेकार हो जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन, तंबाकू दुर्व्यसन से उत्पन्न होता है, तो टोबैको एडिक्शन प्रोड्यूस क्या करता है? कैंसर ऑफ माउथ या फिर हाइपरटेंशन या हृदय की बीमारी, हार्ट डिजीज काज करता है, तो क्या करता है? अगर आप तंबाकू लेते हैं तो 25 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर घा, इनमें से सभी, मुंह का कैंसर भी हो सकता है और हाइपरटेंशन भी में भी जा सकते हैं, एड्रेनालिन सिक्रेट करता है, एड्रेनालिन आपको एक्साइटमेंट कर देता है, हृदय की बीमारी, हार्ट डिजीज भी हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग कौन सा लगाएंगे? लास्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, शरीर में रोधी क्षमता पैदा करने की क्रिया क्या कहलाती है? The the process of producing immunity in the body is called. अगर आपके शरीर में इम्यूनिटी प्रोड्यूस हो रहा है, शरीर में रोधी क्षमता पैदा करने की क्रिया को क्या कहेंगे? तो ऑप्शन नंबर कौन सा? इम्यूनाइजेशन। कहते नहीं है इम्यूनाइजेशन तुम्हारा हुआ है कि नहीं, इम्यूनाइजेशन मीन्स वैक्सीन आपको लगती है। जैसे मान लीजिए बीसीजी वैक्सीन मुझे लगी है, तो वही है ना कि इम्यूनाइजेशन मेरा हुआ है। बीसीजी टीबी, जो टीबी एक डिजीज होती है, ट्यूबरक्लोसिस, तो इम्यूनाइजेशन कहते हैं उसी को। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, निम्न में किसमें अध्ययन को आंकोलॉजी कहते हैं? तो आंकोलॉजी में क्या किया जाता है? अब ये आंकोलॉजी कैंसर, जैसे आंकोलॉजी मिले तुरंत आप कौन सा ऑप्शन लगाएंगे? कैंसर। कि निम्न किसके अध्ययन को आंकोलॉजी कहते हैं? तो कैंसर के अध्ययन को, स्टडी को आंकोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, इनमें से कौन एक वायरस जनित रोग है? Which among the following is virus borne disease. तो मलेरिया तो ये तो नहीं है, प्रोटोजोअन डिजीज, फाइलेरिया देख लीजिए, क्षय रोग, क्षय रोग को ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरियल डिजीज है, कैंसर तो ये है नहीं, तो आप लोग कौन सा इसमें ऑप्शन लगाएंगे? ऑप्शन नंबर कौन सा आप लोग एक क्वेश्चन इसमें सही करना है, इनमें से एक वायरस जनित रोग है। Which among the following is viral borne disease, जो वायरस के थ्रू होता है, तो मलेरिया, फाइलेरिया, ट्यूबरक्लोसिस और कैंसर। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का ऑप्शन आप लोग ऑप्शन नंबर डी लगाएंगे। कैंसर जो होता है ये वायरल बॉर्न डिजीज होता है, क्योंकि एक वायरल डिजीज, एक वायरस होता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस होती है, वो कैंसर काज करती है। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और ऑप्शन से भी आप काट सकते हैं ना, ये प्रोटोजोअन डिजीज है, ये फाइलेरिया जो मच्छर के थ्रू होता है, ट्यूबरक्लोसिस तो बैक्टीरियल डिजीज है, तो एक ही यही बचता है, तो आपको कैंसर लगाना ही पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर डी आप लोग करेक्ट करेंगे। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग इसी वीडियो में केमिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को जरूर शेयर करें। काफ़ी संख्या में आप लोग को वीडियो को शेयर करना है और चैनल को ग्रो करना है, ताकि मोटिवेशन मिले और अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग के लिए मिल सके, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आप लोग ये क्वेश्चन समझ सकते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लाने में कितनी प्रॉब्लम होती है, आप किसी से भी जानकारी ले सकते हैं ये। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you student. हाँ तो चलिए स्टूडेंट हम लोग केमिस्ट्री के भी कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट ये देख लीजिए, हम लोग टेंथ क्वेश्चन तक नेक्स्ट इसके पिछले वीडियो में, पहले वाले वीडियो में कर चुके थे, तो इस क्वेश्चन नंबर इलेवन से वीडियो में करना है। तो स्टूडेंट आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। तो चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। कह रहा सी सिक्सटीन अणु को क्या कहते हैं? तो एक होती है सी सिक्सटीन होती है, सी सिक्सटीन अणु कार्बन फैमिली में आप जाएंगे तो उसमें होती है। सी सिक्सटीन को किस में क्या होता है? तो सी सिक्सटीन जो होता है, आप ये भी नोट डाउन कर सकते हैं कि सिक्सटी कि सी सिक्सटीन को किस नाम से पुकारते हैं। सी सिक्सटीन को हम लोग कह, कह सकते हैं बकी बाल कहते हैं, B U C K Y बकी बाल भी कहते हैं और ये बकी बाल भी कहते हैं, और इसको एक नाम से बुक बक मिनिस्टर से नाम से जानते हैं, B U C K M I N I S T E R. इसमें जो होता है बक मिनिस्टर, ये सी सिक्सटीन का एक बार ये भी पूछा गया था कि हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है, तो ई एस पी टू होता है। और इसमें बारह बारह पेंटागन्स होते हैं, बारह P E N T O, बारह पेंटा जी ओ एन, बारह पेंटागन्स एंड ट्वेंटी हेक्सागन्स होते हैं। कितना हेक्सागन्स होते हैं? ट्वेंटी। तो कौन सा ऑप्शन आप करेक्ट करेंगे? ऑप्शन नंबर हम करेक्ट करेंगे बी ऑप्शन को करेक्ट हो जाएगा, बारह पेंटागन्स एंड ट्वेंटी हेक्सागन्स होते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। स्टूडेंट आप लोग यहीं पे नोट डाउन भी कर सकते हैं कि डायमंड का हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि डायमंड का हाइब्रिडाइजेशन कितना होता है, तो डायमंड का अगर पूछेगा तो आप एस पी थ्री लगाएंगे। और यहीं पे आप ग्रेफाइट भी नोट कर लीजिए, G R A P H I T E, graphite का अगर पूछता है तो आप एस पी टू लगाएंगे, ये भी नोट डाउन कर लीजिए यहीं पे। और, और, और ये सी सिक्सटीन का तो बता ही दिए हैं एस पी टू होता है, तो ग्रेफाइट का एस पी टू होता है, डायमंड का एस पी थ्री होता है। और एक क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि good conductor of heat and electricity का कौन होता है, तो ग्रेफाइट ही होता है। गुड कंडक्टर, बेस्ट कंडक्ट करता है heat and elect-, elect-, heat and electricity का, तो ग्रेफाइट। तो डायमंड का एस पी थ्री होता है, ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था एक बार। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, किन अणुओं में कार्बन हाइड्रोजन बंधन लंबाई के घने क्रम में कौन कथन सत्य है? Which of the following represent correct order of, uh, decreasing carbon hydrogen bond? Decreasing order में हम लोग को बताना है कि कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड किसमें कितना है। तो ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगर जाएंगे तो ट्वेल्व का कौन सा ऑप्शन करेक्ट करेंगे हम लोग, ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा।
तो इसमें ऑप्शन नंबर हम लोग अगर सही करेंगे तो कौन सा ऑप्शन सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सी एच फोर में सबसे अधिक होता है, फिर सी टू एच सिक्स में, सी टू एच फोर में, सी टू एच टू में तो सबसे कम हो जाएगा क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड पाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्टीन देखेंगे। निम्नलिखित अणुओं में किसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे अधिक हो अधिक होगा? तो जिसमें ओ OH और ओ OH लगा होगा और जिसका क्या मॉलिक्यूलर वेट सबसे अधिक होगा, तो ऑप्शन नंबर थर्टीन का सी ऑप्शन देख लीजिए आप लोग, करेक्ट हो जाएगा। Next question number next question number ये देख लीजिए, ये सी ऑप्शन करेक्ट है। इंग्लिश में भी हम लोग देखते चल रहे हैं, हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट पूछ रहा था तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्टीन का देख लीजिए, निम्नलिखित अणुओं में किसमें एस पी टू संक्रमण, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन किसमें पाया जाएगा, ये देख लीजिए यहाँ पे। तो ये देखना है निम्नलिखित अणुओं पे किसमें सी एच टू हाइब्रिडाइजेशन, तो इस पे तो सी एच, इसमें तो एस पी हाइब्रिडाइज हो जाएगा, इस कार्बन पे भी एस पी हाइब्रिडाइज हो, क्योंकि यहाँ भी डबल बॉन्ड इधर भी डबल बॉन्ड। ये क्वेश्चन ये किसी वीडियो में आप लोग अगर लगातार कंटिन्यू मेरे चैनल पे देख रहे होंगे तो ये क्वेश्चन आप गलत नहीं करेंगे, वहाँ पे फुल एक्सप्लेन किए थे। तो ये देख लीजिए इसमें फोर्टीन का कौन सा ऑप्शन सही होगा। यहाँ देख लीजिए इस पर भी एस पी टू कार्बन होगा, इस पर भी एस पी टू और इस पर भी एस पी टू होगा, क्योंकि यहाँ डबल बॉन्ड से ये ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, तो एस पी डबल बॉन्ड से कार्बन वाला एस पी टू होता है और ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा जुड़ा होता है एस पी होता है, और जो सिंगल बॉन्ड से जुड़ा होता है एस पी थ्री होता है। तो यहाँ तो दोनों से जुड़ा है ना, दोनों तरफ से, इसीलिए एस पी हो जा रहा है यहाँ, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देख लेते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित यौगिकों में कौन अम्लीय है। अब ये कह रहा है among the following compound which is acidic. अब एसिडिक पूछ रहा है तो फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर डायरेक्ट टिक करिए D option acetylene acetic acid को, तो ऑप्शन नंबर एसिटिलीन है, ये डी ऑप्शन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा, C H two C two H two. Next question number sixteen देख लेते हैं, निम्नलिखित में सबसे शक्तिशाली भस्म कौन है, स्ट्रांगेस्ट बेस कौन इसमें सबसे अधिक है, तो ये देख लीजिए सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा, C option C O three का होल ट्वाइस, तो ऑप्शन नंबर ये देख लीजिए टू निगेटिव इसमें दिया गया है और कार्बन दिया गया है और सी ओ थ्री दिया गया है, तो ये ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है निम्नलिखित यौगिकों में कौन अधिक अम्लीय है, मोर एसिडिक कौन पूछ रहा है, तो मोर एसिडिक हम लोग अगर देखेंगे तो रिजोनेंस देखना है, minus I minus I effect देखना है किसमें सबसे अधिक लगेगा, और माइनस एम इफेक्ट देखना सबसे अधिक किसमें लगेगा। तो ये क्वेश्चन अगर सॉल्व करते हैं आप तो ये देख लीजिए इसमें इसमें कौन सा सेवनटीन में ऑप्शन नंबर तो वैसे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यही ऑप्शन करेक्ट होगा, स्ट्रांगेस्ट मोस्ट स्ट्रांगेस्ट एसिड यही है। क्योंकि ये ये क्यों नहीं है, क्योंकि ये अगर ये हो गया पार, पैरा पोजीशन होता है, ये आर्थो पोजीशन, ये मेटा, तो ये यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड मिल जाता है, हाइड्रोजन बॉन्ड थोड़ा एसिडिक कैरेक्टर को कम कर देता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए यहाँ माइनस एम और माइनस आई दोनों लग रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखेंगे, निम्नलिखित एल्कोहल में सांद्र HCl के प्रति क्रियाशीलता का क्रम क्या है? The order of the reactivity of the following alcohol toward the concentration HCl में देखना है कौन किसके किसके साथ सबसे अधिक फास्ट KOH रिएक्शन देता है। तो 19 का ये देख लीजिए कौन सा क्वेश्चन है, 18 का कौन सा क्वेश्चन, या 18 का हम लोग का क्रम देखना है। तो 18 में आएंगे तो ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, पहले सबसे अधिक रिएक्शन करेगा, इससे करेगा, फोर्थ से करेगा, फिर उसके बाद थर्ड से करेगा, फिर उसके बाद करेगा तो सेकंड से, फिर ये फर्स्ट से करेगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा ये सेवनटीन एटीन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन कौन जलीय KOH से प्रतिक्रिया कर एसिटल्डिहाइड का निर्माण करता है? Which of the following on hydrolysis with aqueous KOH gives acetaldehyde. इसमें कह रहा है कि हाइड्रोलिसिस करना है एक्वस KOH के साथ और वो एसिटल्डिहाइड देगा। एसिटल्डिहाइड क्या होता है? C H three C H O को एसिटल्डिहाइड कहते हैं। तो ये ये रिएक्शन करेगा किससे? डाइक्लोरो से, जहाँ पे दो क्लोरीन लगा होगा इसी से रिएक्शन करेगा। तो option number last option correct हो जाएगा, D number. Next number question देख लीजिए, निम्नलिखित में एरोमेटिक कौन नहीं है? ये क्वेश्चन अभी इसके शायद पिछले ही वीडियो में एकदम पूरा एक्सप्लेन किए थे कि इसमें आप लोग कैसे चेक करेंगे एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक। तो आप लोग वो वीडियो अगर नहीं देखे होंगे तो आप लोग वीडियो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक हम प्रोवाइड कर देंगे। चलिए इसमें भी देख लेते हैं। तो जिसमें two pi electron, Huckel's rule four N four N plus two rule follow होना चाहिए। तो इसमें जिसमें टू पाई इलेक्ट्रॉन आता है, सिक्स पाई और इसमें टेन पाई, फोर्टीन पाई आता है, वही होता है। तो इसमें देख लीजिए, इसमें तो सिक्स पाई, इसमें टू पाई इलेक्ट्रॉन है, इसमें सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन, इसमें फोर पाई, यही गलत हो जाएगा। तो ये इसमें फोर पाई इलेक्ट्रॉन वाला क्या होता है? एंटी एरोमेटिक होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे, ये आप लोग ये एकदम क्लियर कर लीजिए, डी बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए, एंजाइम जो बैक्टीरिया के सेल वॉल को तोड़ देता है, the enzyme that break the bacterial cell wall. तो जो बैक्टीरिया का सेल वॉल होता है उसको कौन सा एंजाइम ब्रेक डाउन करता है? लाइसोजाइम नहीं, लाइपेज भी नहीं, ये तो फैट मॉलिक्यूल को करता है, ये जाइमेज ये भी नहीं, जाइमेज भी नहीं करता, डायस्टेज एक एंजाइम होता है, यही सेल वॉल की बैक्टीरिया को डाइजेस्ट कर देता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, डायस्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, प्रथम कोड प्रतिक्रिया का अर्ध आयुकाल दस मिनट है, तो प्रतिक्रिया का वेग स्थिरांक कितना होगा? तो एकदम ये सिंपल क्वेश्चन होता है, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा तो आप ये क्वेश्चन एकदम एग्जैक्ट सॉल्व कर पाएंगे।
स्टूडेंट ये क्वेश्चन जो है केमिकल काइनेटिक्स से क्वेश्चन है और यहाँ से क्वेश्चन आता ही है हमेशा, टी हाफ करके ऐसे क्वेश्चन देता है। प्रथम कोट के प्रतिक्रिया का अर्धायु काल दस मिनट दे दिया है और इसमें वेग स्थिरांक पूछ रहा है के की value the half life period of first order reaction ten minute, half life T half जो था वो दे दिया है, कितना टेन मिनट दे दिया है। और पूछ क्या रहा है, the rate constant of reaction, rate constant पूछ रहा है। तो पहले तो आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए कि टी हाफ इक्वल टू क्या होता है। तो पहले अगर ये फार्मूला आपको पता है तो आप आसानी से ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। टी हाफ इक्वल टू होता है zero point six nine three up by के होता है। तो यही के पूछ रहा है तो के यहाँ ले आओ और टी हाफ को यहाँ कर दो। तो जैसे ही करोगे ये ऐसा आप लिख सकते हो K equal to zero point six nine three by T half. अब टी हाफ की वैल्यू दिया गया है टेन दिया गया है, तो इससे टेन से अगर जैसे इसको डिवाइड करोगे टेन से तो ये क्या हो जाएगा, जैसे ही टेन से डिवाइड करोगे तो ये जाएगा ऊपर जाएगा, फिर आपको एक ऐसे ये देख लीजिए क्या हो जाएगा आंसर आपका कौन सा आएगा इसमें आंसर ये देख लीजिए डी ऑप्शन आएगा, एक टेन जीरो यहाँ से कट जाएगा, ये हटा दीजिए, ये आ जाएगा सिक्स नाइन थ्री आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन आप लोग देखेंगे कि आपका डी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, six nine three metre पर मीट इनवर्स। यदि कोई सेल प्रतिक्रिया त्वरित है तब क्या कह रहा है, कह रहा है कि ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। सॉरी स्टूडेंट, ये जो बाईस नंबर क्वेश्चन है थोड़ा इसमें क्या, इसमें करेक्शन क्या, इसमें गलती क्या हो गई, इसमें अगर आप इसका कैलकुलेशन करते हैं तो फिर वहाँ पे गलती हो गई। आप इसका कैलकुलेशन करके देख लीजिए, ऐसे मन लगाइए zero point six nine three by ten जब करेंगे तो ये कितना हो जाता है, ये यहाँ से कटेगा, यहाँ एक जीरो और बढ़ जाता है, तो ये देख लीजिए ऐसे हो जाएगा zero point zero six nine three हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, ना कि डी ऑप्शन। ये आप लोग डिवाइड करके देख देख सकते हैं क्योंकि टेन ऊपर जाता है तो माइनस में हो जाएगा ना, ऐसे लिखा है zero point six nine three, यहाँ टेन से डिवाइड करेंगे तो इसको ऊपर ले जाइए तो ये टेन के पावर माइनस में हो जाएगा, तो माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस वन करने के लिए एक जीरो यहाँ और लगाना पड़ता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा ना कि डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा ही जाता है, घुमा फिरा के पूछा जाता है। यदि कोई मेल प्रतिक्रिया त्वरित है, कह रहा है कि if cell reaction spontaneous, spontaneous reaction और नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के रिस्पेक्ट में देखना है। तो फर्स्ट कह रहा है कि ई not cell negative होता है, बी कह रहा है ई not zero होता है और डेल्टा जी निगेटिव होती है कि डेल्टा जी जीरो। तो अगर क्वेश्चन में कोई मतलब कोई मतलब नियम नहीं, कोई रूल नहीं लगाया है, जैसे कोई ये नहीं कहा है एक्सोथर्मिक रिएक्शन नहीं दिया, इंडोथर्मिक रिएक्शन, डायरेक्ट मतलब स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की बात कर दिया, तो स्पॉन्टेनियस आप लोग लिख भी सकते हैं कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होने के लिए डेल्टा जी ऑलवेज निगेटिव होना चाहिए, तब स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी। डेल्टा जी क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, और डेल्टा जी अगर पॉजिटिव रहेगी तो नॉन स्पॉन्टेनियस शो कर जाएगी, non S P O N T A N I O U S, तो स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। और डेल्टा जी अगर जीरो रहेगा तो ये इक्विलिब्रियम पे पोजीशन पे रहेगी रिएक्शन। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। डेल्टा जी जो होती है वो क्या होती है, पॉजिटिव नहीं होती है, delta G negative, C option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ये आर्हेनियस इक्वेशन है, इसको स्किप कर देते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था और बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें देख लेते हैं आइडियल सॉल्यूशन के ऊपर ये क्वेश्चन है। 25 कह रहा है आदर्श घोल के लिए निम्नलिखित में कौन सा शर्तें सत्य हैं, which of the following condition is correct for ideal solution. अब ये भी क्वेश्चन एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं। आइडियल गैस सॉल्यूशन के लिए जो होती है ये देख लीजिए, इसमें डेल्टा बी मिक्सर जो होता है, इसमें डेल्टा बी मिक्सर जो होता है वो जीरो होता है। डेल्टा एच मिक्सर जो इंथैल्पी होती है ये क्या होती है, ये भी जीरो होती है। और इसमें ये आप लोग देख लीजिएगा डेल्टा बी मिक्सर और डेल्टा एच मिक्सर दोनों जीरो होता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 25 का ऑप्शन नंबर देख सकते हैं आप, ए ऑप्शन ही देख लीजिए, कह रहा है ए ऑप्शन कह रहा है डेल्टा एच मिक्सचर जो होता है ये जीरो होता है और डेल्टा बी मिक्सचर जीरो होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट आप लोग करेक्ट कर जाएंगे, क्योंकि डेल्टा ए मिक्सचर जो होता है डेल्टा एच और डेल्टा बी दोनों जीरो होते हैं। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि ideal example of ideal solution, तो आइडियल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल कभी-कभी पूछ लेता है। आइडियल ये देख लीजिए लिख सकते हैं I D E L, ideal solution के एग्जाम्पल पूछ सकता है। तो एग्जाम्पल कौन-कौन आते हैं इसमें देख लीजिए। एग्जाम्पल अगर आपको देखने हैं तो फैमिली सेम होनी चाहिए, तो आप लोग ये लिख सकते हैं, एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, जैसे नॉर्म, नॉर्मल पेंटेन और नॉर्मल हेक्स, नॉर्मल पेंटेन हो गया P E N T A N E pentane, और normal H E X A N E normal hexane हो गया। और फिर सेकंड लिखेंगे एग्जाम्पल, सेकंड, सेकंड एग्जाम्पल भी लिख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन हो सकता है पूछ ही लिया जाए, तो इसीलिए आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। आइडियल गैस सॉल्यूशन के एग्जाम्पल हो गया, जैसे बेंजीन हो गई B E N Z E N E benzene हो गया, एंड टोल्यून हो गया T O L U N E toluene हो गया। फिर उसके बाद एथिल अल्कोहल मेथिल अल्कोहल हो गया, ethyl alcohol A L C O H O L ethyl alcohol and methyl alcohol, ये साथ ही में दोनों दिया रहेगा, मेथिल अल्कोहल हो जाएगा। फिर एक, एक एग्जांपल ये लिख लीजिए, ये बार बार पूछा जाता है, एसीटोन और butanone, A C E T O N E acetone and butanone, B U T A N O N E, ये भी क्वेश्चन पूछ, ये, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। एक बार ये भी पूछा गया था एथिल क्लोराइड और एथिल ब्रोमाइड। तो आपको देखेंगे फैमिली आपको सेम दिखेगी, जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड ऐसे दे दिया होगा, मतलब फैमिली पढ़ने में सेम लगेगी। तो राउल्ट लॉ के ये एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो ये सब था आप लोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में करेंगे। चलिए इसी वीडियो में हम लोग कुछ क्वेश्चन फिजिक्स के भी कर लेते हैं।
चलिए स्टूडेंट, इसी वीडियो में हम लोग कुछ फिजिक्स क्वेश्चन भी कर लेते हैं जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हम लोग एक ही वीडियो में फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology के सभी तीनों के क्वेश्चन कर रहे हैं जो cpnet में अभी आने वाले हैं। कितने कितने तारीख को एग्जाम है, entrance exam, computer based entrance exam है जो इसी मंथ में है, जनवरी, कितने जनवरी, सात जनवरी के लिए हम लोग तैयारी बेस्ट कर रहे हैं, जिससे थ्रू आप लोग का आसानी से सिलेक्शन हो जाए और जो कोर्स आप करना चाह रहे हैं आप लोग को आसानी से मिल जाए। मेरे चैनल के माध्यम से फिजिक्स, केमिस्ट्री, biology के लगभग 300 प्लस वीडियो बना दी गई हैं, 300 प्लस क्या 350 प्लस वीडियो बनी हुई हैं। तो आप लोग प्लीज़ सभी वीडियो देखते रहिए और डेली तीन से चार घंटा देखने के बाद अपनी सेल्फ स्टडी करिए। चलिए हम लोग फिजिक्स के क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन तक हम लोग इसके इसके पहले वाले वीडियो में कर चुके हैं। तो चलिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। स्टूडेंट आप लोग जितने भी ये क्वेश्चन कराए जाएंगे आप लोग सभी क्वेश्चन देख के जाना है एग्जाम में। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर fifteen. क्वेश्चन number fifteen कह रहा है इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के द्वारा हम लोग क्या मापते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट के द्वारा हम लोग ऊर्जा को मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किसी संधारित कैपेसिटर की धारिता का मात्रक क्या होता है? तो कैपेसिटर की धारिता का मात्रक फैराडे होता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे, आवेश वितरण से होता है। आवेश वितरण से क्या होता है? तो ऊर्जा का हार से होता है, मतलब ऊर्जा हानि होती है, लॉस होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। समांतर प्लेट संधारित में जब वायु के स्थान पर उच्च परावैद्युत तो क्या होगा? समांतर प्लेट में अगर जो पैरेलल होता है वो कैपास संधारित में जब वायु के स्थान पर उच्च परावैद्युत हो जाता है तो क्या होती है? तो उसमें बढ़ती है। समांतर प्लेट संधारित में वायु स्थान पर उच्च परावैद्युत बढ़ती है। Next question, Van Graaff generator एक ऐसा मशीन है जिससे उत्पन्न होता है, क्या उत्पन्न होता है? उच्च वोल्ट उत्पन्न होता है, Van Graaff generator. Next question number, किसी माध्यम के आपेक्षिक विद्युतशीलता हमेशा बड़ा हो बड़ा होता है, कितना बड़ा होता है? किसी किसी माध्यम की आपेक्षिक विद्युतशीलता हमेशा कितना मैक्सिमम वन होता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डाई एक डाई इलेक्ट्रिक माध्यम के अणु का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है, तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे आध्रुवीय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक विद्युत परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजगणित योग होता है, कितना होता है? अगर एक विद्युत परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजगणितीय योग जो होता है वो शून्य होता है, क्योंकि विद्युत परिपथ में बिंदु मिलने वाली धाराओं Next question number twenty three, Wheatstone bridge को मापने में व्यवहार किया जाता है। तो व्हीट स्टोन मापने में किसका व्यवहार किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी, उच्च प्रतिरोध तथा निम्न प्रतिरोध नापा जाता है, हाई और लो दोनों नापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर twenty four, cell का विद्युत वाहक बल मापा जाता है, किसमें मापा जाता है? विद्युत वाहक बल को हम लोग नापते हैं विभव मापी द्वारा, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो बिंदुओं आवेश क्यू माइन क्यू दिया गया है और माइनस टू क्यू एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखे हैं। आवेश क्यू के नज़दीक अगर तीव्रता ई है तो माइनस टू के आवेश के नज़दीक तीव्रता कितना होगा? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा, माइनस ई ई अपान टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अगर किसी विद्युत क्षेत्र में तीव्रता ई है तो इसमें विद्युत क्षैतिज ऊर्जा घनत्व किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, किसके समानुपाती होगा? तो ई स्क्वायर के, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। यह कह रहा है किलो वाट आवर किसका मात्रक होता है? तो ऑप्शन नंबर ऊर्जा का मात्रक होता है, एनर्जी का। डायरेक्ट फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विभवांतर को स्थिर रखते हुए किसी विद्युत परिपथ के प्रतिरोध को आधा करने पर क्या उत्पन्न होता है? तो ये जो उत्पन्न होगा ये दुगना हो जाएगा। विभवांतर को स्थिर रखते हुए किसी विद्युत परिपथ के प्रतिरोध को आधा करने पर उत्पन्न होगा दुगना विभवांतर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, किसी विद्युत बल्ब के धारा को एक परसेंट से बढ़ाने पर उसकी शक्ति बढ़ती है कितना? तो टू परसेंट बढ़ जाती है। अगर किसी विद्युत बल्ब के धारा को एक परसेंट बढ़ाओगे तो उसकी शक्ति बढ़ती है कितनी? टू परसेंट, ये है। चलिए स्टूडेंट हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि इस वीडियो में लॉन्ग काफ़ी हो गया है। और स्टूडेंट अगर फिजिक्स केमिस्ट्री biology एक ही वीडियो में कराई जाएगी, दोनों एक ही वीडियो में फिजिक्स भी बायो फिजिक्स biology और केमिस्ट्री, तो वीडियो तो लॉन्ग होगा और आप लोग को लास्ट तक वीडियो देखना है बगैर डाउनलोड किए हुए, ऑनलाइन देखना है ताकि अच्छे व्यूज आए चैनल पे और अच्छे वॉच टाइम भी चले। तो स्टूडेंट प्लीज़ आप लोग चैनल को प्लीज़ शेयर करें और मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पे, ताकि अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप लोग के लिए आ सकें। तो चलिए स्टूडेंट, हिंदी में आप लोग का डिमांड था, हिंदी में ही क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बेस्ट क्वेश्चन के साथ आएंगे। Thank you, धन्यवाद, दिल से शुक्रिया आप ही लोग के लिए। Thank you.